हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। आज Mumbai Indians और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के बीच में शानदार मुकाबला खेला जा रहा है। प्लेऑफ के लिहाज से ये मुकाबला दोनों टीमों के लिए काफी ज्यादा अहम है। पहले बल्लेबाजी करने के लिए उतरी, उतरी रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम और इस मुकाबले में सबसे ज्यादा लोगों की निगाहें थी किंग कोहली पर, Virat Kohli पर। सबने सोचा था कि Virat Kohli के बल्ले से वानखेड़े के मैदान पर शानदार पारी देखने को मिलेगी, क्या पता शतक भी ठोक दे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मैदान खचाखच, स्टेडियम खचाखच जो है आरसीबी फैन से भरा हुआ था, लेकिन हुआ कुछ ऐसा कि आज जो है किंग कोहली का बल्ला बिल्कुल भी नहीं चला। एक रन बनाकर Virat Kohli आउट हुए, चार गेंदों का सामना किया और उन्हें आउट करने वाले गेंदबाज का नाम है जेसन बेहरनडॉर्फ। ऑस्ट्रेलिया के लेफ्ट आर्म पेसर है और आपने हमेशा देखा होगा कि लेफ्ट आर्म पेसर के सामने Virat Kohli जूझते ही हैं, जूझते हैं। आज के मुकाबले में भी कुछ ऐसे ही जूझना पड़ा इनको। एक रन बनाकर आउट हुए, ईशान किशन ने कैच लपका और इस तरीके से जो है Virat Kohli का विकेट गिरा। फिर कहानी वही हुई, Virat Kohli जल्दी आउट। उसके बाद जो है फाफ डुप्लेसी और ग्लेन मैक्सवेल ने आरसीबी को नंगा होने से बचा लिया, मतलब ठीक ठाक कपड़े चढ़ा दिए रन बनाकर। दोनों बल्लेबाजों ने जो है आज पचासा मारा और शत के साझेदारी भी की दोनों के बीच में और गजब की इनिंग्स के लिए, जहां पे 33 गेंदों का सामना करते हुए अड़सठ रन की जो है आज पारी खेली है किसने, तो ग्लेन मैक्सवेल ने। वहीं पर 41 गेंदों का सामना करके पैंसठ रन की पारी जो है आज फाफ डुप्लेसी ने खेली है। ऑरेंज कैप होल्डर है इस समय भाई साहब, पांच चौके और तीन छक्के लगाए। निचले ऑर्डर में गाली खाने से बच गए आज दिनेश कार्तिक। 18 गेंदों का सामना किया, 30 रन बनाए, चार चौका और एक छक्का लगाया। केदार जाधव जो कि कमेंट्री बॉक्स से सीधा मैदान पर उतर गए हैं, 10 गेंदों का सामना किया, 12 रन बनाए। उसके अलावा वानिंदु हसरंगा ने भी बहती गंगा में हाथ धो लिया, 8 गेंदों का सामना किया, 12 रन बनाए। अनुज रावत प्रमोट किया गया था तीसरे नंबर पे, भाई साहब ये 6 रन बनाकर आउट हुए, जबकि महिपाल लोमरोर जो है अपना कुछ खास प्रदर्शन नहीं कर पाया जो उन्होंने दिल्ली में किया था। शानदार पारी खेली थी वहां पे, अर्धशतक भी लगाया था तेज तर्रार, लेकिन आज के मैच में एक रन बनाकर आउट हो गए। अगर गेंदबाजी की मैं देखूं तो जैसन बेहरनडॉर्फ ने 3 विकेट झटके हैं, कैमरन ग्रीन, क्रिस जॉर्डन और कुमार कार्तिकेय ने एक एक विकेट अपने नाम किया है। अब बारी है मुंबई की, क्या Mumbai Indians अपनी पिछली हार का बदला आरसीबी से ले पाएगा? ये देखना दिलचस्प होगा, क्योंकि अपने घर में हारना कोई भी टीम नहीं चाहती है। और जब बात एमआई वर्सेज आरसीबी का हो जाए, जब बात Virat Kohli वर्सेज rohitsharma का हो जाए, तो आपको भी पता है कि सोशल मीडिया पे दोनों के फैंस कितने ज़्यादा लड़ाई करते हैं। अगर आज Mumbai Indians जीत गई तो आरसीबी ट्रोल होगा, आरसीबी जीत गई तो फिर Mumbai Indians ट्रोल होगा, लेकिन ट्रोल कोई ना कोई जरूर होने वाला है। फिलहाल इस वीडियो में Virat Kohli ट्रोल हो गए। धन्यवाद।